यूट्यूब चैनल पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है MCC के registration 20 जुलाई 23 से स्टार्ट होने वाले हैं और ये 20 को शाम को स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। हो सकता है 21 तक एनआरआई कन्वर्जन का मैसेज दे रखा है तो उसमें 21 मॉर्निंग तक भी ये registration स्टार्ट हो, लेकिन ये 20 से इसका शेड्यूल दे रखा है MCC ने। तो ज़ाहिर सी बात है कि जब 20 से शेड्यूल दे रखा है तो 20 से स्टार्ट हो सकते हैं या 21 के 10 बजे तक भी ये स्टार्ट हो सकते हैं। तो इसमें एक तो कैटेगरी चेंज का मैसेज दे रखा है MCC ने, पब्लिक नोटिस दे रखा है, जिसमें इंडियन कैंडिडेट्स एनआरआई में अपने कैटेगरी चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम एक तो उस नोटिस को कवर करेंगे। दूसरा, अगर किसी कैंडिडेट ने कैटेगरी फिल की थी एनटीए की, जब नीट का फॉर्म फिल किया था, उसका सर्टिफिकेट नहीं बन रहा है। जैसे किसी ने ओबीसी कैटेगरी फिल कर दी थी, किसी ने ईडब्ल्यूएस कर दी थी, एससी एसटी कैटेगरी फिल कर दी थी, लेकिन उनका अभी उनके पास में सर्टिफिकेट नहीं बन रहा है। तो उसके लिए कैटेगरी चेंज का ऑप्शन आता है या नहीं आता है, उसका क्या सॉल्यूशन है, इसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि MCC का registration करते समय कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है, और ये भी बताऊँगा कि MCC के registration कैसे करना है। पिछले साल का फॉर्म फिल किया हुआ आपको एक मैं यहाँ पर पूरा प्रोसेस समझाऊँगा एडवांस में, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि MCC का registration कैसे करना है, ताकि registration करते समय आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो उसका मैं registration करके भी बताऊँगा MCC का कि किस प्रकार से registration होगा, ये आपके लिए एडवांस इंफॉर्मेशन है। इसके बाद में मैं आपको registration के बारे में बताने के बाद में ये भी बताऊँगा कि पेमेंट कितना कितना आपको करना है Counselling के लिए, कितना पेमेंट करना है और कौन कौन से कैंडिडेट किस पेमेंट के लिए एलिजिबल हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं जो MCC ने एनआरआई कन्वर्जन का मैसेज दे रखा है उसके बारे में। तो mcc.nic.in की वेबसाइट पर यूजी medical में जैसे ही क्लिक करेंगे, ये नोटिस आपको सारे यहाँ पर मिल जाएँगे। न्यूज एंड इवेंट्स में सारे नोटिस यहाँ मिल जाएँगे। Notice for conversion Indian to NRI candidate round one लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि जो कैंडिडेट एक्टिविटीज में यहाँ से आपको ऑनलाइन registration करना है, यहाँ से ही आपको चॉइस फिल करनी है। जो भी शेड्यूल वगैरह आएगा, ई सर्विसेज ओब्लिक शेड्यूल में यहाँ पर मिलेगा, Seat Matrix वगैरह भी यहाँ पर मिलेगी। कैंडिडेट एक्टिविटीज बोर्ड से आपको यहाँ पर चॉइस फिल भी करनी है, registration भी करना है। तो सबसे पहले हम ये जो एनआरआई कन्वर्जन का नोटिस आया है वो देख लेते हैं। तो जिन कैंडिडेट को, जिन्होंने अभी इंडियन फिल कर रखा है और एनआरआई में कन्वर्ट करना चाहते हैं, डीम्ड में एनआरआई में admission लेना चाहते हैं या state quota में एनआरआई में admission लेना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं। डीम्ड के लिए यहाँ पर आप कैटेगरी चेंज कर सकते हैं एनआरआई की कंडीशन में। तो एनआरआई के लिए ये आपको डॉक्यूमेंट्स ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई 23 तक ये भेजने हैं और मेल करना है कन्वर्ट के लिए U G dot N R I dot M C C at Gmail dot com पर। तो इसमें आपको ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी थ्री तक मेल कर देना है जो कैंडिडेट एनआरआई में अपने कैटेगरी चेंज करना चाहते हैं। फॉर्म फिल करते समय उन्होंने इंडियन भरा था और अभी वो एनआरआई में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो ये एक एनेक्सर वन में application form दिया गया है, इसको आप वहाँ से डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद में आप इसको फिल कर लें और इसके साथ में ये जो डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं, पाँच डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं, ये डॉक्यूमेंट्स आप इसके साथ इनक्लोज करके MCC को मेल कर दें। ये मेल करने की डेट ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी थ्री सुबह दस बजे तक है। इस तक आपको मेल करना ही करना है। इसके बाद में मेल करेंगे तो वो कंसीडर नहीं होंगे। तो ये तो हो गई कन्वर्ट की बात कि जिन कैंडिडेट्स को इंडियन से एनआरआई कैटेगरी कन्वर्ट करना है वो कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि जिन कैंडिडेट्स को नॉर्मल चेंज करना है, जैसे कि मान लो किसी कैंडिडेट्स ने जो नीट का फॉर्म है वो फिल करते समय कैटेगरी ईडब्ल्यूएस दे दिया, ओबीसी दे दिया, एससी एसटी दे दिया और उनके अभी सर्टिफिकेट नहीं बन रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि ये सर्टिफिकेट तो हमें नहीं बन रहे हैं लेकिन जनरल में हम काउंट हो जाए MCC में। तो अभी MCC का registration करते समय आप कैटेगरी चेंज नहीं कर सकते, उसमें कैटेगरी ऑटोमेटिक आती है जो आपने नीट का फॉर्म फिल करते समय दिया है। उन कैंडिडेट्स को जिनको first round में ये जो seat है अलॉट हो गई है उन कैटेगरी में जिनके पास उनका सर्टिफिकेट नहीं है, जैसे OBC, EWS, SC ST category में seat अलॉट हो गई है first round या second राउंड में, तो उसके बाद में उनके पास अगर ये सर्टिफिकेट नहीं है तो वो कॉलेज में जाने के बाद में वहाँ जब डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे तो उनके इससे कैटेगरी सर्टिफिकेट लिया जाएगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट उनके पास है नहीं तो वहाँ से वो एक कैटेगरी चेंज करवा के MCC को भिजवा सकते हैं कॉलेज से कि इनके डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है कैटेगरी के, तो वो कैटेगरी जनरल में कंसीडर हो सकते हैं आपके आगे वाले राउंड्स में। ये ऑप्शन हो सकता है जिनको first round में seat अलॉट हो गई हो। तो ऐसी कंडीशन में कैटेगरी चेंज का ये हो सकता है, बाकी फॉर्म फिल करते समय कोई कैटेगरी चेंज का ऑप्शन नहीं है। अब बात करते हैं कि registration कैसे करना है। तो registration करते समय आपको कैंडिडेट एक्टिविटीज पर यहाँ आना है। M C C dot nic dot in की वेबसाइट में यूजी Counselling में क्लिक करने के बाद कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में यहाँ पर आपको ऑनलाइन registration का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको ऑनलाइन registration का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अभी तक आपने registration नहीं किया है तो न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है। मैं आपको बता दूँ कि ये registration आपको 20 जुलाई के बाद करना है, जब MCC के registration स्टार्ट हो जाएँगे। मैं आपको ये एडवांस में इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। कोई कैंडिडेट ये सोचे कि मैं तो एडवांस में बता रहा हूँ लेकिन ये registration तो स्टार्ट हुए नहीं है, लेकिन ये 20 के बाद आपको फिल करना है, ये मैं आपके नॉलेज के लिए यहाँ बता रहा हूँ। तो न्यू कैंडिडेट registration पर आपको यहाँ क्लिक करना है। ये सारी डिटेल देने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ अपना पासवर्ड चूज कर सकते हैं और सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल ईमेल पर ओटीपी आएगा, यहाँ ओटीपी आप फिल करेंगे। सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद में फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका registration का स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब आपका जो ये फॉर्म है वो फॉर्म छह स्टेप में भरा जाएगा। सबसे पहले registration फॉर्म की है जो आपने कंप्लीट कर लिया है, उसके बाद application form की स्टेप है, उसके बाद qualification detail, selection of counselling, contact detail और फाइनल सबमिट। उसके बाद में fees पेड करनी है। तो आपका registration फॉर्म कंप्लीट हो चुका है, इसकी स्टेप कंप्लीट हो चुकी है। अभी आप application form की स्टेप कंप्लीट करेंगे। तो application form की स्टेप कंप्लीट करने के लिए आपने ये डिटेल फिल करनी है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो ये आपकी application form की स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। अभी एजुकेशनल जो education क्वालिफिकेशन वगैरह है उसकी डिटेल यहाँ फिल करनी है। इसके बाद में Counselling के लिए आपको सिलेक्ट करना है, ऑल इंडिया के लिए करना है, आर्म्ड यानी एएफएमसी के लिए करना है, बीएमसी बीएससी के लिए करना है, डीम्ड के लिए करना है, ओपन seat के लिए करना है, तो यहाँ पर आप टिक कर दें। इसके बाद यहाँ पर आपको fees दिखाएगा। अब मैं आपको यहाँ पर fees बता देता हूँ। जो fees है वो government कोटा के लिए, जो government कोटा यानी all india quota, एएफएमसी और बीएससी नर्सिंग और ओपन seat, इन सब के लिए जो fees है वो जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 11,000 है, जिसमें 1,000 registration fees है, 10,000 उसमें सिक्योरिटी मनी है जो आपकी रिफंडेबल है। उसके बाद में जो ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए 5,500 है, जिसमें 5,000 registration चार्जेज है और five sorry five thousand security money है, 500 registration चार्जेज है इसमें। तो ये fees लगती है government ओपन seat के लिए, all india quota की कंडीशन में, बीएससी नर्सिंग की कंडीशन में और एएफएमसी के लिए। अब इसमें अगर आप डीम्ड में admission लेना चाहते हैं तो दो लाख पांच हजार रुपए सभी कैंडिडेट के लिए fees लगेगी, जिसमें दो लाख रुपए रिफंडेबल है, पांच हजार रुपए कोई रिफंडेबल fees नहीं है यहाँ पर। अब इसमें जो पांच हजार रुपए रिफंडेबल fees नहीं है और दो लाख रुपए सिक्योरिटी मनी है, तो इसमें आप government के लिए भी एलिजिबल रहेंगे और डीम्ड के लिए भी, यानी कि सारी Counselling के लिए अगर आप एलिजिबल रहना चाहते हैं तो दो लाख पांच हजार रुपए आपको यहाँ पर डिपॉजिट करने होंगे। तो यहाँ पर आप Counselling के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी है, परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर आपका परमानेंट एड्रेस है तो सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर टिक पर, और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो ये आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। इसका आप एक बार प्रीव्यू देख सकते हैं। प्रीव्यू अगर आपका सही है तो, अगर गलत है तो प्रीवियस में क्लिक करेंगे, अदरवाइज चेक बॉक्स पर क्लिक करके फाइनल एंड सबमिट पर आप क्लिक कर देंगे। तो ये आपका फॉर्म सबमिट हो गया। अभी आपको registration fees पे करनी है। Registration fees पे करने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही registration fees पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी registration fees शो होगी। government और ओपन seat के लिए कर रहे हैं तो आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, अदरवाइज डीम्ड के लिए कर रहे हैं तो दो लाख पांच हजार, जिसमें government और डीम्ड दोनों अप्लाई हो सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट पर क्लिक करेंगे, I agree कर क्लिक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर आप ग्यारह हजार तक अमाउंट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको यूपीआई का ऑप्शन भी मिलेगा, अदरवाइज आप दो लाख पांच हजार कर रहे हैं तो ये तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसमें वॉलेट है, वॉलेट है और नेट बैंकिंग है और क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड है। अगर आप इलेवन थाउज़ेंड तक पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर नीचे आपको यूपीआई का ऑप्शन भी मिलेगा, जहाँ आप फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह जो भी है, पेटीएम वगैरह, उससे भी आप कर सकते हैं यहाँ पर registration fees पे। बाकी मैं आपको ये एडवांस में ही बता रहा हूँ, पे नाउ पर क्लिक करने के बाद में आपकी fees पे हो जाएगी। यहाँ पर ये ऑप्शन हट जाएगा, कैंडिडेट प्रोफ़ाइल अवेलेबल चॉइस है, इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। जब से चॉइस फिल स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी, इसमें शो हो जाएगी। चॉइसें कैसे फिल करनी है ये आपको बाद में बता देंगे। और जब ये registration ओपन हो जाएँगे तो इस साल के लिए registration करना कैसे करना है वो भी आपको बाद में बता दूँगा। ये मैं आपको एडवांस इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। अब डॉक्यूमेंट्स की क्या रिक्वायरमेंट है, तो डॉक्यूमेंट्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना है। जो कैंडिडेट ESIC के हैं, ESIC द्वारा लिस्ट MCC को भेज दी जा चुकी है, वो ऑटोमेटिक ये लिस्ट उठा लेता है MCC के registration में। और जब चॉइस फिल करेंगे तो ESIC के कैंडिडेट को ESIC की कॉलेज शो होंगी। ऐसे ही पीडब्ल्यूडी की कंडीशन में है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट भी एलिजिबल होंगे पीडब्ल्यूडी के लिए अगर उनका बोर्ड द्वारा ये ऑनलाइन सर्टिफिकेट एक्सेप्ट हो गया है तो। इसके बाद में जो डीयू और आईपी कोटा के हैं तो उसमें क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आप इलेवन ट्वेल्थ की डिटेल फिल करेंगे तो आपको डीयू और आईपी कोटा की seat आपको चॉइस फिलिंग के दौरान दिखाई देंगी। तो ये थी एडवांस इंफॉर्मेशन कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। तो मैं आपको बता दूँ, MCC की वेबसाइट पर कोई किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं होता है और इसमें जो डाटा है वो ऑटोमेटिक, जो आपने नीट का फॉर्म अप्लाई किया था वहाँ से ये डाटा ऑटोमेटिक उठाया जाता है और वही डाटा इसमें आता है। इसमें आपको जो छह स्टेप्स है वो कंप्लीट करने हैं। तो इसके लिए आप अपने टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपका आधार कार्ड, ये सारे अपने पास रखें और उसको देख के ये सारी डिटेल्स इसमें फिल कर दें। तो ये जानकारी थी एडवांस में नीट के application form के बारे में, कैटेगरी चेंज के बारे में, और समय समय पर जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। आप अगर Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक का लिंक दिया गया है। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है और इस बुक से आप खुद Counselling करवा सकते हैं। इसमें बहुत सारी फैसिलिटी दी गई है, बॉन्ड की इसमें दी गई है डिटेल, इसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है, चार साल की Seat Matrix, fees वगैरह के बारे में सब कुछ इसमें जानकारी दी गई है। सबसे मेन बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए कि आपको कैसे चॉइस फिल करना है वो इसमें दी गई है। तो इसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे एक बार संपर्क जरूर करेंगे। तो ये जानकारी थी सारी जो मैंने अभी तक आपको बताई MCC के registration के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।